Welcome to study 24 Udaipur. आज की इस क्लास में हम क्लास ट्वेल्थ NCERT syllabus के अकॉर्डिंग लेसन नंबर हमारा फोर्थ है, पूर्ण प्रतिस्पर्धा की स्थिति में फर्म का सिद्धांत। इस लेसन को आज हम स्टार्ट करेंगे। पिछली क्लासों में हमने तीनों लेसन को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप वो लेसन पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी व्यष्टि एवं समष्टि अर्थशास्त्र, उसमें जाके आप बाकी के जो तीनों लेसन है वो देख सकते हैं। आज हमारा नेक्स्ट लेसन है पूर्ण प्रतिस्पर्धा, या जिसको हम पूर्ण प्रतियोगिता भी कहते हैं, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में फर्म का सिद्धांत। सबसे पहले अगर हम पूर्ण प्रतिस्पर्धा की बात करें, परफेक्ट कंपटीशन का मतलब क्या होता है, बाजार की, ये बाजार का एक प्रकार है, ठीक है, बाजार के अलग-अलग प्रकार हैं, जिसमें से लेसन नंबर हमारा जो चौथा है उसमें हमको बाजार का एक प्रकार है पूर्ण प्रतियोगिता या पूर्ण प्रतिस्पर्धा, परफेक्ट कंपटीशन के बारे में हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले अगर हम पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार को परिभाषित करना चाहें, इसका अर्थ समझना चाहें, तो पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार की एक ऐसी स्थिति होता है जिसमें क्या होता है, किसी वस्तु के क्रेता, ठीक है, वस्तु के जो खरीदने वाले खरीदार हैं जिनको हम क्रेता कहते हैं, और दूसरा उस वस्तु को बेचने वाले जो विक्रेता होते हैं, उत्पादक होते हैं, इन दोनों की संख्या क्या होती है, अधिक होती है, असीमित हम कह सकते हैं, असंख्य कहते हैं। ठीक है, किसी वस्तु के क्रेता और विक्रेताओं की संख्या कितनी होती है, बहुत अधिक होती है। इन विक्रेताओं के द्वारा जिन वस्तुओं का उत्पादन किया जा रहा है वो कैसा होता है, समरूप होता है, एक जैसा होता है, दिखने में भी एक जैसा होता है और उनकी जो क्वालिटी होती है, गुण होते हैं, वो भी क्या होते हैं, एक जैसा होता है। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, समरूप वस्तु का उत्पादन किया जाता है। और फिर फर्म का जो मांग वक्र होता है वो कैसा होता है, पूर्णतया लोचदार होता है। पूर्णतया लोचदार का मतलब होता है कि कोई भी विक्रेता या उत्पादक अपनी वस्तु को एक निश्चित कीमत पर बेचता है और वो जो उत्पादक होता है वो उस वस्तु की कीमत को प्रभावित नहीं कर सकता है, क्योंकि कीमत का निर्धारण उस उत्पादक के द्वारा नहीं किया जाता है। ठीक है, कीमत का जो निर्धारण होता है वो बाजार के द्वारा होता है। बाजार में उस वस्तु की मांग कितनी है, डिमांड, और उस वस्तु की सप्लाई कितनी है, पूर्ति कितनी है। तो वस्तु की कीमत का जो निर्धारण होता है वो मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर होता है संपूर्ण बाजार में। ठीक है, उसकी मांग कितनी है, पूर्ति कितनी है, उसके आधार पर निर्धारित होता है। इसलिए कोई भी व्यक्तिगत फर्म या व्यक्तिगत जो उपभोक्ता हैं, उत्पादक हैं, वो वस्तु की कीमत को प्रभावित नहीं कर सकता है। इसलिए फर्म का मांग वक्र कैसा होता है, पूर्णतया लोचदार होता है। ठीक है, हमने जो मांग की लोच की अवधारणा पड़ी होगी, उसमें हमने पढ़ा था पूर्णतः लोचदार का मतलब हमारा जो वक्र होता है वो एक्स अक्ष के समानांतर होता है, ठीक है? जिसका मतलब क्या होता है, जब वस्तु की कीमत कोई एक निश्चित है, ओपी कीमत है, माना कि ओपी कितना है, दस रुपए के बराबर है, तो जब वस्तु की कीमत दस रुपए है तो उत्पादक वस्तु की जितनी मात्रा चाहे वो बेच सकता है, चाहे उत्पादक अगर इतनी मात्रा बेचे, अगर वो ज्यादा बेचना चाहे या कम बेचना चाहे, कीमत उसके पास में दी हुई होती है। कीमत का निर्धारण उत्पादक स्वयं के द्वारा नहीं किया जा सकता है। उसके पास में ये जो कीमत दी हुई है, माना कि दस रुपए, इसका निर्धारण मांग और पूर्ति की शक्तियों के आधार पर होता है बाजार में, ठीक है। इसलिए पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की एक मुख्य विशेषता है, इसमें फर्म का जो मांग वक्र होता है वो कैसा होता है, पूर्णतया लोचदार होता है। तो इस तरीके से पूर्ण प्रतिस्पर्धा क्या होता है, बाजार की एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें किसी वस्तु के क्रेता और विक्रेता अधिक संख्या में होते हैं। उन विक्रेताओं के द्वारा जिन वस्तुओं का उत्पादन किया जा रहा है वो समरूप वस्तुएँ होती हैं, एक जैसी होती हैं, और फर्म का मांग वक्र जो होता है वो पूर्णतया लोचदार होता है। अब देखिए पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में हम कुछ विशेषताओं की अगर हम बात कर रहे हैं तो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार क्या होता है, ऐसे बाजार में हमको कुछ विशेषताएँ देखने को मिलती हैं। वो विशेषताएँ कौन-कौन सी होती हैं, तीन विशेषताओं को हमने परिभाषा में भी पढ़ा था। सबसे पहली हमारी जो विशेषता देखने को मिलती है पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार में, उसमें क्या होता है, क्रेता और विक्रेताओं की संख्या अधिक होती है, ठीक है। किसी भी वस्तु का जो क्रेता होता है, खरीदने वाले जो क्रेता होते हैं वो अधिक संख्या में होते हैं, और उस वस्तु को बनाने वाले या बेचने वाले, ठीक है, उत्पादक या विक्रेता क्या होते हैं, दोनों अधिक संख्या में होते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो व्यक्तिगत क्रेता विक्रेता होते हैं उनका आकार संपूर्ण बाजार की तुलना में एक तरह से क्या होता है, वो छोटा होता है, ठीक है। जैसे ये बाजार है, बाजार में बहुत सारे क्रेता विक्रेता होते हैं और उसमें से कोई व्यक्तिगत क्रेता या विक्रेता क्या होता है, उसका एक अंश होता है, उसका एक छोटा भाग होता है। और इसीलिए क्या होता है, ये जो व्यक्तिगत उत्पादक हैं या व्यक्तिगत क्रेता हैं वो संपूर्ण बाजार में वस्तु की जो कीमत होती है उसको प्रभावित नहीं कर सकता है, क्योंकि जो विक्रेता हैं, क्रेता हैं, वो एक छोटा सा अंश माना जाता है, क्योंकि क्रेता और विक्रेताओं की संख्या क्या होती है, असीमित होती है, अनंत होते हैं, ठीक है, बहुत सारे होते हैं। इसलिए कोई भी एक उत्पादक जो होता है, एक क्रेता होता है, वो बाजार को प्रभावित करने की स्थिति में नहीं होता है। तो सबसे पहली विशेषता जो है वो क्या होती है, इस बाजार में किसी वस्तु के खरीदने वाले क्रेता और बेचने वाले जो विक्रेता होते हैं, दोनों अधिक संख्या में पाए जाते हैं। ठीक है, बाजार के आकार की तुलना में व्यक्तिगत क्रेता विक्रेता बहुत छोटा होता है और जब व्यक्तिगत क्रेता विक्रेता बहुत छोटा होता है तो वो बाजार को प्रभावित करने की स्थिति में नहीं होता है। दूसरी विशेषता है, इस बाजार में क्या होता है, जो विक्रेता हैं वो समरूप वस्तु का उत्पादन करते हैं। ठीक है, उनके द्वारा जिन वस्तुओं का उत्पादन किया जा रहा है वो कैसी होती हैं, समरूप वस्तु होती है, होमोजीनियस प्रोडक्ट होता है। समरूप वस्तु का मतलब क्या हो गया, प्रत्येक फर्म के द्वारा जो भी वस्तु बनाई जा रही है उसका आकार अगर हम देखें, उसकी हम क्वालिटी देखें, गुण देखें, उसका हम कलर देखें, रंग देखें, तो सभी एक तरह से क्या होते हैं, एक जैसे होते हैं। रियल लाइफ में आप कोई चीज देखते हो, एक डुप्लीकेट देखते हो, वो नहीं, ठीक है, इसमें हम क्या है, डुप्लीकेट जो वस्तु होती है उनकी क्वालिटी क्या होती है, घटिया होती है। लेकिन यहाँ पे पूर्ण प्रतियोगिता में अगर हम बात करें तो जो भी उत्पादक वस्तु बना रहे हैं वो वस्तुएँ क्या होती हैं, एक जैसी होती हैं। जैसे एक फर्म के द्वारा ये जो मोबाइल बनाया जा रहा है तो मोबाइल का जो आकार है वो सभी फर्मों के द्वारा जो मोबाइल बनाए जा रहे हैं उसका आकार क्या होंगे, समान होंगे। इस मोबाइल की जो क्वालिटी है वो सभी फर्मों के द्वारा जो बनाए जा रहे हैं उसकी क्वालिटी, उसके जो फीचर्स होते हैं वो सब एक जैसे होते हैं। ठीक है, उसका जो कलर होता है वो भी क्या होता है, एक जैसा होता है। इसलिए कोई भी जो क्रेता है वो इनमें अंतर नहीं कर सकता, उसके सामने जो भी वस्तु खरीदने हैं सबकी क्वालिटी एक जैसी होती है। इसलिए किसी एक कंपनी के द्वारा उत्पादित वस्तु को वो ज्यादा अधिमान नहीं दे सकता है। ठीक है, तो समरूप वस्तु का उत्पादन का मतलब क्या हो गया, प्रत्येक फर्म के द्वारा जो वस्तुएँ बनाई जा रही हैं उसका आकार, गुण, उसका जो रंग है, ठीक है, उसकी जो पैकिंग है, उन सभी में एक तरह से क्या होती है, समानता होती है। क्रेता किसी भी फर्म से वस्तु का क्रय कर सकता है। ठीक है, जिससे बाजार में बहुत सारी फर्में हैं, मोबाइल बना रही है सब फर्में, तो सभी के द्वारा जो मोबाइल बनाया जा रहा है उसकी एक जैसी क्वालिटी होती है, फीचर्स एक एक जैसे होते हैं, उसकी कीमत भी एक जैसी होती है। इसलिए कोई भी उपभोक्ता अगर मोबाइल खरीदना चाहता है तो वो इनमें से किसी भी फर्म से खरीद सकता है। ठीक है, वो नहीं कि इसी ए फर्म से खरीदेगा, वो बी से भी खरीद सकता है, सी से भी खरीद सकता है, डी से भी खरीद सकता है, ई फर्म से भी खरीद सकता है। वो बाजार में किसी भी फर्म से खरीद सकता है और सभी फर्मों के द्वारा जो वस्तु बनाई जा रही वो एक जैसी है, समरूप है। इसलिए वो ऐसा नहीं है कि ए के द्वारा जो मोबाइल बनाया गया उसको ज्यादा पसंद करेगा और डी के द्वारा जो मोबाइल बनाया गया उसको कम पसंद करेगा। सभी के द्वारा जो वस्तु बनाई जा रही है वो एक जैसी होती है। इसलिए उपभोक्ता या क्रेता इनमें से किसी भी फर्म से वो क्रय कर सकता है। और फिर एक फर्म द्वारा उत्पादित वस्तु दूसरी वस्तु द्वारा उत्पादित वस्तु के समान होती हैं, एक जैसी होती हैं, समरूप होती हैं, इसमें वस्तु विभेद नहीं पाया जाता है, ठीक है। वस्तु विभेद नहीं पाया जाता, इसका मतलब क्या हो गया, वस्तुओं की जो क्वालिटी है, गुण है, उसमें अंतर नहीं पाया जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक फर्म के द्वारा जो ए फर्म है उसके द्वारा उत्पादित वस्तु अच्छी क्वालिटी की है और बी फर्म के द्वारा जो उत्पादित वस्तु है उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इसमें सभी फर्मों के द्वारा उत्पादित वस्तुएँ एक जैसी होती हैं, उसमें वस्तु विभेद नहीं पाया जाता है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट विशेषता अगर हम देखें तो तीसरी विशेषता जो देखने को मिलती है वो है फर्मों का बाजार में स्वतंत्र प्रवेश एवं बहिर्गमन, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, बाजार में अगर कोई नई फर्म प्रवेश करना चाहती है तो वो स्वतंत्र रूप से प्रवेश कर सकती हैं, उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता है, कोई रोक टोक नहीं होती है। जैसे बाजार में दस फर्में अगर काम कर रही हैं पहले से, अगर कोई नई फर्म, ठीक है, एक्स कंपनी अगर मार्केट में आना चाहे तो आ सकती है, ठीक है, उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई नियंत्रण या रोक टोक नहीं होती है, प्रतिबंध नहीं होता है। और पहले से जो फर्म काम कर रही, माना कि ए फर्म अगर मार्केट को छोड़ के जाना चाहे तो जा सकती है। इसका मतलब क्या हो गया, कोई भी फर्म बाजार में प्रवेश कर सकती है, नई फर्म अगर प्रवेश करना चाहे, और पहले से जो फर्म विद्यमान है अगर वो बाजार को छोड़ के जाना चाहे तो जा सकती है, उनके ऊपर किसी प्रकार का नियंत्रण नहीं होता है। तो बाजार में या संपूर्ण उद्योग में कोई भी फर्म स्वतंत्र रूप से प्रवेश कर सकती है, आ सकती है और जा सकती है, ठीक है। इसको हम क्या कह सकते हैं, फर्मों का बाजार में जो प्रवेश होता है वो बहिर्गमन, ठीक है, बाहर जाना, छोड़ के जाना स्वतंत्र होता है। तो बाजार में प्रवेश जो होता है, बहिर्गमन होता है, वो सरल होता है, स्वतंत्र होता है। प्रवेश कठिन होने पर क्या होगा, बाजार का आकार छोटा होता है, जबकि जो पूर्ण प्रतियोगिता बाजार है वो आकार में एक तरह से क्या होता है, बड़ा होता है। आकार बड़ा होने का कारण क्या है कि कोई भी नई फर्म बाजार में कभी भी आ सकती है, उसके ऊपर किसी प्रकार की रोक टोक नहीं होती है, और इसी वजह से क्या होता है, फर्म का जो आकार है वो बड़ा होता है पूर्ण प्रतिस्पर्धा में। नेक्स्ट है पूर्ण जानकारी, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, बाजार में किसी वस्तु के जितने भी उत्पादक हैं, उपभोक्ता हैं, क्रेता और विक्रेता होते हैं, उन्हें बाजार स्थिति की संपूर्ण जानकारी होती है। क्रेताओं को ये पता होता है कि ए फर्म द्वारा जो वस्तु बनाई गई है, बी फर्म के द्वारा जो वस्तु बनाई गई है, सी फर्म के द्वारा जो वस्तु बनाई गई है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी प्राइस क्या है, सभी के बारे में, बाजार की समस्त स्थितियों के बारे में उनको जानकारी होती है। विक्रेताओं को इस बारे में जानकारी होती है कि जो उपभोक्ता हैं उन्हें किस तरीके की वस्तु पसंद है, जैसे उनकी पसंद के बारे में जानकारी होती है। कहने का मतलब यह है कि कोई भी उत्पादक जो वस्तुएँ बना रहा है उन्हें भी बाजार के बारे में पूरी जानकारी होती है। क्रेताओं की जो पसंद है, फैशन है उसके बारे में जानकारी होती है। इसी तरीके से जो क्रेता होते हैं उनको भी बाजार के बारे में पूरी जानकारी है कि उनके जो उत्पादक हैं, जो वस्तुएं बना रहे हैं, विक्रेता हैं, उनके द्वारा उत्पादित वस्तु की संपूर्ण बाजार में कीमत क्या है, उस उत्पाद की क्वालिटी क्या है, इन सभी के बारे में उसको जानकारी होती है। तो क्रेताओं और विक्रेताओं को बाजार एवं वस्तु की कीमत, उसकी क्वालिटी, गुणवत्ता और अन्य सभी के बारे में जानकारी होती है, अपूर्ण जानकारी इसमें नहीं होती है, ठीक है। तो क्रेता और विक्रेताओं को बाजार के बारे में पूरा नॉलेज होता है। फिर नेक्स्ट जो विशेषताएं हैं वो है कीमत स्वीकारक व्यवहार, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि वस्तु की कीमत जो होती है वो बाजार कीमत के बराबर होती है, ठीक है। मार्केट प्राइस जो होती है वस्तु की वो कीमत के बराबर, मतलब एक उत्पादक वस्तु को उस कीमत पर बेचेगा जहां पे मांग और पूर्ति बराबर होती है, ठीक है। मांग और पूर्ति किसी की बराबर है, बाजार मांग और बाजार पूर्ति की हम बात कर रहे हैं। इस मांग और पूर्ति के द्वारा जो कीमत का निर्धारण हुआ है जिसको हम क्या कहते हैं, बाजार कीमत कहते हैं। तो इसी बाजार कीमत पर एक फर्म क्या करेगी, अपनी वस्तु को बेचेगी। तो फर्म के द्वारा वस्तु की जो कीमत निर्धारित की जाएगी वो इस बाजार की बाजार में मांग और पूर्ति के द्वारा जो निर्धारित कीमत है उसी निर्धारित कीमत पर वस्तु को बेचा जाएगा। अगर देखिए वह जो उत्पादक हैं, ठीक है, व्यक्तिगत फर्म की अगर हम बात कर रहे हैं, उसकी कीमत अगर बाजार कीमत से ज्यादा होगी तो इस स्थिति में क्या होगा, फर्म जो है उनको ग्राहकों की हानि होगी, क्योंकि ग्राहकों को पता है कि बाजार में जो कीमत है वस्तु की अन्य उत्पादक कितनी ले रहे हैं। तो कोई भी व्यक्तिगत फर्म अगर उस बाजार कीमत से ज्यादा लेगी तो जो उपभोक्ता हैं वो उस वस्तु को उस उत्पादक से नहीं खरीदेंगे, क्योंकि उनको बाजार के बारे में जानकारी है बाजार कीमत कितनी है। तो इसका मतलब क्या हो गया, अगर फर्म बाजार कीमत से ज्यादा कीमत लेना चाहेगी तो फर्म के जो ग्राहक है वो टूट जाएंगे, ग्राहकों की हानि होगी और फर्म को भी एक तरह से क्या होगा, हानि होगी। इसी तरीके से वस्तु की कीमत अगर जो व्यक्तिगत फर्म के द्वारा कीमत निर्धारित की जा रही है अगर वो बाजार कीमत से कम है तो इस स्थिति में क्या होगा, फर्म उत्पादन नहीं करेगी, क्योंकि फर्म को एक तरह से क्या होगा, लॉस होगा, यहाँ पे भी हानि होगी। तो वस्तु की जो कीमत होगी वो किसके बराबर होगी, वस्तु की कीमत बराबर होगी बाजार कीमत के बराबर, ठीक है। तो वस्तु की जो कीमत होती है वो बाजार कीमत के बराबर होती है। इसका मतलब यह हुआ कि एक फर्म कीमत जो निर्धारित करेगी वो स्वयं निर्धारित नहीं करती है, कीमत का जो निर्धारण है वो किसके द्वारा किया जाएगा, बाजार के द्वारा, ठीक है। बाजार में ये फर्म का मांग वक्र है, फर्म के द्वारा उत्पादित वस्तु का, और ये पूर्ति वक्र है। कीमत का निर्धारण कहाँ पे हुआ है, जहां पे मांग और पूर्ति बराबर है इस ई बिंदु पर। तो यहाँ पे कीमत का निर्धारण कितना हुआ, ओ से लेकर पी, और इस ओ से लेकर पी जो कीमत निर्धारित हुई है, इसे फर्म क्या करेगी? स्वीकार करेगी। मतलब फर्म अपनी वस्तु को इस ओ पी कीमत पर ही बेचेगी। और यहाँ पर अगर हम देखें तो फर्म का जो मांग वक्र है, ठीक है, वो एक्स अक्ष के समानांतर बना है, पूर्णतया लोचदार जिसको कहा जाता है। ये किसको दर्शाता है? फर्म के कीमत स्वीकारक व्यवहार को दर्शाता है, ठीक है। कीमत स्वीकारक व्यवहार का मतलब क्या हो गया? फर्म कीमत का निर्धारण नहीं करती है, ठीक है। कीमत का निर्धारण कौन करता है? उद्योग, बाजार, ठीक है। बाजार में जहां पे मांग और पूर्ति बराबर होती है वहां पे कीमत का निर्धारण होता है और इस कीमत को फर्म क्या करती है? स्वीकार करती है, ठीक है। फर्म द्वारा अपनी वस्तु को उस कीमत पर बेचा जाएगा जो बाजार में मांग और पूर्ति के द्वारा निर्धारित हुई है। तो आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम इसका आगे का जो पार्ट है उसको डिस्कस करेंगे।